नमस्कार दोस्तों दोस्तों आप सभी का Straightzero चैनल पर स्वागत है। दोस्तों मैं आपके लिए लेकर आया हूं एक ऑसम लेक्चर Currentaffairs की सीरीज में। दोस्तों आज के लेक्चर में हम लोग कंटिन्यू करेंगे जुलाई महीने के Currentaffairs, और ये जुलाई महीने के Currentaffairs के ऊपर दोस्तों सेकंड पार्ट है। इससे पहले मैंने फर्स्ट पार्ट अपलोड किया था जिसमें हम लोगों ने बात की थी इंटरनेशनल अफेयर्स के बारे में, जो जुलाई महीने से रिलेटेड थे। आज के इंटरनेशनल अफेयर्स को हम ऑलरेडी कवर कर चुके हैं, उम्मीद करता हूं आप लोगों ने उसको देख लिया होगा। आज के लेक्चर में दोस्तों हम लोग बात करेंगे नेशनल अफेयर्स, मतलब जितने भी नेशनल इवेंट्स हैं जो जुलाई महीने में हुए थे या कुछ डिसाइड किए गए थे उनके बारे में बात करेंगे। दोस्तों जुलाई महीने के ऊपर मैं टोटल चार पार्ट बनाऊंगा, तो दो ये सेकंड पार्ट है, इसके बाद थर्ड और फोर्थ पार्ट के बारे में बात करेंगे। हम यहाँ पे Currentaffairs को एक पूरे महीने के Currentaffairs को समराइज्ड वर्जन में कवर करने की कोशिश कर रहे हैं, और ताकि आपके Exam के लिए Quick Revision हो सके और आप उससे ज्यादा से ज्यादा लाभ उठा सकें। आपको क्या करना है, इसी लेक्चर को बड़े इत्मीनान के साथ दो से तीन बार देखना है, सो that आपका कोई भी चीज ना छूटे और सारी चीजें आपके दिमाग में रह जाएं। और आप प्लीज कोई नोट्स वगैरह बनाने की कोशिश मत करना, ये पीडीएफ मैं आपको प्रोवाइड कर दूंगा, और नोट्स वगैरह जितने हैंडी नहीं होते हैं, आपको सारी चीजें अपने दिमाग में रखनी है। So just revise them, just watch this video with with utmost attention. दोस्तों यहाँ पे जो मैं सोर्स यूज करूंगा, it is not, these are the notes not prepared by me, I have downloaded it from some source which which I found most adequate for your exam. Having said that, अब चलते हैं नेक्स्ट पोर्शन पे। दोस्तों ये जो लेक्चर है या जो लेक्चर सीरीज है, it is going to be really very helpful for all those aspirant who is preparing for U P S C और S S C और एनी गवर्नमेंट Exam और फॉर एनी State PSC, जैसे कि MPPSC होता है, यूपीपीएससी होता है, राजस्थान PSC होता है, तो हर कोई इस इस को देख सकता है। Is that clear? दोस्तों यहां इस स्लाइड पर आप मेरे बारे में देख सकते हैं और जान सकते हैं। दोस्तों मेरा नाम है आलोक गुप्ता और मैंने मैकेनिकल इंजीनियरिंग में ग्रेजुएशन किया है मैंने भोपाल से। उसके अलावा दोस्तों मैंने दो बार यूपीएससी मेंस का Exam भी लिखा है, तो इसीलिए मैं कोशिश करूंगा आपको अपने एक्सपीरियंस से ज्यादा से ज्यादा चीजें सिखा सकूं और आपको भी एक सक्सेसफुल कैंडिडेट के तौर पर उभार सकूं। हैविंग सेड that दोस्तों आज का लेक्चर शुरू करते हैं with the national current affairs. हाँ तो दोस्तों जैसा कि मैंने आपको बताया, आज हम बात करेंगे नेशनल अफेयर्स के बारे में, मतलब जुलाई महीने में जो भी इंपॉर्टेंट नेशनल इवेंट्स थे उनके बारे में बात करेंगे। तो सबसे पहली जो न्यूज है वो है आपकी आधार और पैन कार्ड जो है, आधार कार्ड और पैन कार्ड, उसकी जो लिंकिंग डेट डेडलाइन है उसको एक्सटेंड कर दिया गया है इकतीस मार्च नेक्स्ट ईयर तक। आपको पता होगा कि ये इनिशिएटिव चलाया जा रहा था सरकार के द्वारा कि आधार कार्ड को और पैन कार्ड को लिंक किया जाएगा, तो इस डेट को अब सरकार ने पांचवी बार एक्सटेंड कर दिया गया है। ठीक है, इससे पहले ये जो आधार को लिंक करने की डेट थी वो थी जून जून तीस इस साल तक के, लेकिन अब इसको एक्सटेंड कर दिया गया अगले साल तक के लिए। इससे ज्यादा और कुछ इंपॉर्टेंट नहीं है। और जो आपको मेनली याद करने वाली चीज है या जो इंपॉर्टेंट फैक्ट है जो आपको याद करके रखना है वो ये है, जो India का आधार सिस्टम है वो वर्ल्ड का बिगेस्ट बायोमेट्रिक डेटाबेस है और जिसको दो हज़ार नौ में स्ट्रीमलाइन किया गया था वेलफेयर पेमेंट्स के लिए as well as public spending wastage को कम करने के लिए। ठीक है, तो बस ये बात याद रखना। अगर आपसे पेपर में ये पूछा जाता है वर्ल्ड का बिगेस्ट बायोमेट्रिक डेटाबेस क्या है, तो याद रखना India का जो आधार सिस्टम है, ठीक है, वो दुनिया का बिगेस्ट बायोमेट्रिक डेटाबेस है। अगले इंपॉर्टेंट करंट अफेयर की बात करते हैं। राज्यसभा में सात नए मेंबर ने ओथ ली जुलाई अठारह दो हज़ार अठारह को। ये जो सात नए मेंबर हैं इनके नाम क्या क्या हैं? R S S ideologue Rakesh Sinha, classical dancer Sonal Mansingh, sculptor Raghunath Mohapatra, former B J P lawmaker Ram Shakal, Situ, state general secretary Elamaram Kareem, C P I Binoy Viswam और जो, जोस के मनी ऑफ केरला कांग्रेस। ठीक है, तो ये सात नए लोगों ने क्या कहते हैं राज्यसभा की मेंबरशिप के लिए ये इलेक्ट हुए हैं। और the nominees जो राज्यसभा के थे, जो ये जो नए वाले नॉमिनीज आए हैं अब ये रिप्लेस करेंगे सचिन तेंदुलकर को, रेखा को जो एक्टर है रेखा, उसके अलावा former attorney general of India K Prasad Parasaran को और बिजनेस वुमेन अनु आगा को। तो इन चारों को ये रिप्लेस करके ये सात लोग नए लोगों ने एंट्री की है राज्यसभा में। ठीक है, ये जो आपको पता होगा राज्यसभा में प्रेसिडेंट के पास पावर होती है बारह मेंबर्स को नॉमिनेट करने की। ये जो बारह मेंबर होते हैं इनको स्पेशल नॉलेज होती है literature, art, science, social service और sports की फील्ड में। राज्यसभा के बारे में कुछ और बात की जाए तो प्रेजेंट में राज्यसभा के चेयरमैन है, उनका नाम है वेंकैया नायडू। ठीक है, ये वाइस प्रेसिडेंट ऑफ India भी है। मतलब आपको पता होगा जो वाइस प्रेसिडेंट होता है India का वो एक्स ऑफिसर चेयरमैन होता है राज्यसभा का, तो वेंकैया नायडू को याद रखना। अगर हम बात करें राज्यसभा के लीडर कौन है, लीडर ऑफ the house, तो वो है अरुण जेटली जो कि बीजेपी के हैं। लीडर ऑफ अपोजिशन है गुलाम नबी आजाद जो इंडियन नेशनल कांग्रेस से बिलोंग करते हैं। उसके अलावा अगर हम राज्यसभा की टोटल सीट की बात करें तो दो सौ पैंतालीस सीट्स होती हैं राज्यसभा में, जिसमें से दो सौ तैंतीस होती हैं इलेक्टेड और तेरह होती है नॉमिनेटेड। ठीक है, और बारह होती है नॉमिनेटेड। और अगर इन मेंबर्स की टेन्योर की बात करें तो छह साल इनका टेन्योर होता है, छह साल इनका टेन्योर होता है। ठीक है, तो ये राज्यसभा के बारे में एक इंपॉर्टेंट खबर थी, इसको आप याद रखना। और ये सात नए मेंबर एंटर किए हैं राज्यसभा में।
अब बात करते हैं अगले करंट अफेयर की। आपको पता होना चाहिए कि जो प्रधानमंत्री प्रधानमंत्री मोदी की जो गवर्नमेंट थी उसके खिलाफ नो कॉन्फिडेंस मोशन पास किया गया था, नो कॉन्फिडेंस रेजोल्यूशन अडॉप्ट किया गया था, जिसमें नो कॉन्फिडेंस वोटिंग हुई थी। और ये जो नो कॉन्फिडेंस वोटिंग करवाई गई थी वो तेलुगु देशम पार्टी के द्वारा करवाई गई थी, लेकिन प्रधानमंत्री मोदी ने इसको सक्सेसफुली जीत लिया है। और बट ऑब्वियस सी बात है जीतेंगे, क्योंकि जो नरेंद्र मोदी की गवर्नमेंट है वो मेजोरिटी में है। तो ऐसे वोट बस एक तरीके से आपस में दिखाने के लिए होता है कि वो नाखुश है, लेकिन इसका कुछ होना तो था नहीं। अगर एक बार नो कॉन्फिडेंस मोशन पास हो जाता है तो जो भी गवर्नमेंट होती है उसको रिजाइन करना पड़ता है। लेकिन अब आपको पता है कि जो हमारी इनकम्बेंट गवर्नमेंट है वो मेजॉरिटी गवर्नमेंट है और इसीलिए नो कॉन्फिडेंस मोशन पास नहीं हो पाया। India ने इनॉग्रेट किया है, India में इनॉग्रेट किया गया है वर्ल्ड का सॉरी India ने इनॉग्रेट किया है वर्ल्ड का लार्जेस्ट वीजा सेंटर बांग्लादेश में। तो अगर ये पूछा जाता है वर्ल्ड का लार्जेस्ट वीजा सेंटर कहां पे है, ये बांग्लादेश में। इसको इनॉग्रेट किसने किया? India ने किया, ठीक है। ये जो वर्ल्ड का लार्जेस्ट वीजा सेंटर है ये क्यों इनॉग्रेट किया गया? क्योंकि जो वीजा एप्लीकेंट्स होते थे उनका वेटिंग टाइम रिड्यूस करने के लिए, ठीक है। तो ये एक बात याद रखना। उसके अलावा जो दूसरी इंपॉर्टेंट बात याद रखनी है आपको, अगर ये जो वीजा सेंटर है, वीजा एप्लीकेशन सेंटर, इसकी साइज क्या है तो अठारह हजार पांच सौ स्क्वायर फीट में ये बना हुआ है और ये ढाका में स्थित है, ढाका में स्थित है, ठीक है। जो बांग्लादेशीज होते हैं they constitute one of the largest number of visitor from a single country to India. मतलब बांग्लादेश से सबसे ज्यादा ये विजिटर्स आते हैं India में, तो इसीलिए India ने इस चीज को रिकॉग्नाइज किया है और India ने एक तरीके से ये जो ये सेंटर है वहां पे इनॉग्रेट भी किया है। तो मेन मुद्दे की बात जो आपको याद रखनी है कि दुनिया का सबसे लार्जेस्ट वीजा सेंटर कहां पे इनॉग्रेट किया गया है? It is inaugurated in Bangladesh by Indian home minister Rajnath Singh. अगले इंपॉर्टेंट करंट अफेयर की अगर हम लोग बात करते हैं तो वो है उड़ीसा में India का सबसे पहला स्किल ट्रेनिंग सेंटर खोला जाएगा। India का सबसे पहला स्किल ट्रेनिंग सेंटर कहां पे खोला जा रहा है? उड़ीसा में। देखिए इसका थोड़ा सा बैकग्राउंड बता देता हूं। जो हमारे minister of minister of skill development and entrepreneurship के मिनिस्टर हैं धर्मेंद्र प्रधान, इन्होंने अनाउंस किया था कि नेशनल स्किल ट्रेनिंग सेंटर खोले जाएंगे, क्योंकि देखिए स्किल्ड मैन पावर की काफी शॉर्टेज आने वाली है डेवलप्ड कंट्रीज में। इनफैक्ट India में भी स्किल्ड मैन पावर को स्किल्ड करने की जरूरत है, सो that वो ज्यादा अच्छे से अपना जीवन यापन कर सके और ज्यादा पैसे कमा सके। तो इसी चीज को रिकॉग्नाइज करते हुए हर State में एक skill centre skill training centre खोला जाएगा और इसी श्रृंखला में सबसे पहला स्किल ट्रेनिंग सेंटर कहां पे खोला जा रहा है? उड़ीसा में, उड़ीसा के भुवनेश्वर शहर में, ठीक है। तो इस बात को प्लीज याद रखना, ये मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूं। और यहाँ पे ट्रेनिंग प्रोवाइड की जाएगी बहुत सारे इनिशिएटिव्स के लिए, जैसे कि make in India, digital India, smart cities, clean India, Urja Ganga गैस पाइपलाइन प्रोजेक्ट या फिर सागरमाला पोर्ट प्रोजेक्ट, तो इन सब के लिए, क्योंकि इन सब जो जितने भी प्रोजेक्ट हैं तो इसके लिए क्या चाहिए भाई, स्किल्ड मैन पावर। और स्किल्ड मैन पावर को स्किल प्रोवाइड करने के लिए जो ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट्स या ट्रेनिंग ट्रेनर्स होते हैं वो काफी कम है India में। तो इसी चीज को रिकॉग्नाइज करते हुए सरकार ने ये डिसाइड किया था कि नेशनल स्किल ट्रेनिंग सेंटर खोले जाएंगे हर State में, और इसी श्रृंखला में सबसे पहला ट्रेनिंग सेंटर खोला जा रहा है उड़ीसा के भुवनेश्वर शहर में। ठीक है, अगला इंपॉर्टेंट Currentaffairs है जो उदयपुर है। उदयपुर दुनिया की पंद्रह बेस्ट सिटीज में आया है, उसका नाम शुमार हुआ है, और दुनिया की ये थर्ड बेस्ट बेस्ट सिटी है घूमने के हिसाब से। उदयपुर आपको पता होगा एक ये हेरिटेज सिटी है जहां पे ट्रेवल और लेजर के लिए बहुत सारे लोग आते हैं। अगर हम बात करें दुनिया की बेस्ट सिटी फॉर ट्रेवलिंग वगैरह के लिए, तो वो है सबसे पहली जो सिटी है वो है San Miguel de Allende and Oaxaca Oaxaca, जो दोनों की दोनों मैक्सिको में है। ये मैक्सिको की दो सिटी हैं, लेकिन हमारे जो उदयपुर की सिटी है जिसको हम लोग सिटी ऑफ लेक्स के नाम से भी जानते हैं या फिर वेनिस ऑफ the east के नाम से भी जानते हैं, ये अभी आई है हमारे वर्ल्ड की पंद्रह बेस्ट सिटियों में। तो अगर पेपर में ऐसा आता है सिटी ऑफ लेक क्या है, Udaipur. Venice of the east किसको कहा जाता है, उदयपुर सिटी, जो कि राजस्थान राज्य में बनी हुई है। क्लियर हो गया, याद हो गया। आगे चलते हैं, अब बात करते हैं वर्ल्ड फेमस रथ यात्रा के बारे में। आपको पता होगा रथ यात्रा हर साल निकाली जाती है उड़ीसा में। ठीक है, ये जो रथ यात्रा है ये फेमस इस बात से भी है, फेस्टिवल ऑफ चैरियट्स, रथ को English में बोलते हैं चैरियट्स, तो फेस्टिवल ऑफ चैरियट के नाम से भी फेमस है। और ये जो रथ यात्रा फेस्टिवल मनाया जाता है वो जो उड़ीसा में पुरी मंदिर है उस वहां पे कौन से भगवान स्थापित है, जगन्नाथ भगवान। तो पुरी के जो भगवान है लॉर्ड जगन्नाथ, उनके ऑनर में फेस्टिवल ऑफ चैरियट सेलिब्रेट किया जाता है और ये सबसे ज्यादा अवेटेड फेस्टिवल होता है उड़ीसा का। हर साल ये जुलाई चौदह को ऑर्गेनाइज होता है, जुलाई चौदह को, और यहाँ पे रथ यात्रा निकाली जाती है जगन्नाथ टेम्पल से गुड़ीचा टेम्पल तक, जगन्नाथ टेम्पल से गुड़ीचा टेम्पल तक। ठीक है, तो ये फेस्टिवल इंटरनेशनली रिकॉग्नाइज्ड है और इंटरनेशनली फेमस है। तो अगर आपसे ये पूछा जाता है कि जो रथ यात्रा है वो कहां पे सेलिब्रेट की जाती है, तो याद रखना उड़ीसा। थोड़ी देर पहले हमने याद किया था उड़ीसा में ही हमारे देश का नेशन का सबसे पहला फर्स्ट नेशनल ट्रेनिंग सेंटर भी ओपन हो रहा है। तो ये सारी बातें याद रख लेना please. Bengaluru to get India's first government run e waste recycling plant. तो हमारे सबसे पहली बात तो देखो इस वाले Currentaffairs से क्या याद करना है आपको, हमारे union minister of chemicals and fertiliser कौन है, अनंत कुमार। ठीक है, union minister of chemical and fertiliser कौन है, अनंत कुमार। इन्होंने ये अनाउंस किया है India का सबसे पहला ई वेस्ट, इलेक्ट्रॉनिक वेस्ट जो होता है उसका रिसाइकलिंग प्लांट ओपन किया जाएगा। ये कहां पे ओपन हो रहा है, बेंगलुरु में, क्योंकि जो बेंगलुरु है वो थर्ड लार्जेस्ट है in terms of e waste generation. तो डायरेक्टली और सिंपली आप याद रखो कि हमारे देश का सबसे पहला ई वेस्ट रिसाइकलिंग प्लांट कहां पे खोला जा रहा है, it is in Bengaluru, Karnataka.
याद हो गया? नेक्स्ट करंट अफेयर पे चलते हैं। देखिए मैं आपको एक चीज समझाना चाहता हूं, प्लीज आप नोट्स मेकिंग पे ज्यादा ध्यान ना दें, पूरा ध्यान आप जो मैं आपको पढ़ा रहा हूं उसको सुने और कॉम्प्रीहेंड करें। देखिए नोट्स किताब में नहीं बने होने चाहिए, कॉपी पे नहीं बने होने चाहिए, नोट्स आपके दिमाग में बने होने चाहिए। और दिमाग में बने होने के लिए आपको कॉन्सेंट्रेट होकर देखना पड़ेगा और कम से कम दो से तीन बार इस लेक्चर को देखना होगा। अगर आप नोट्स बनाते हैं तो पता है पेपर के दिन पहले ये रिवाइज भी नहीं हो पाते, तो बेस्ट ये है कि आप इसको अपने दिमाग में स्थापित करें ये सारे तथ्यों को, ठीक है। और उसके लिए इसी लेक्चर को दो तीन बार देखो, बार बार देखो। और ये जो पीडीएफ है ये मैं प्रोवाइड कर दूंगा आपको, तो इसीलिए भी नोट्स बनाने की जरूरत नहीं है। मैं इसको इंस्टा मोजो पे, Straightzero क्लासरूम में, हर जगह शेयर कर दूंगा, ठीक है। सेंट्रल गवर्नमेंट ने अप्रूव कर दिया है कि जो सपोर्ट मिनिमम सपोर्ट प्राइस दिया जाता है उसको उसको बढ़ा दिया जाए, मिनिमम सपोर्ट प्राइस को बढ़ा दिया जाए। आपको पता होगा मिनिमम सपोर्ट प्राइस दिया जाता है सो that farmer का जो डिस्ट्रेस होता है, मतलब क्या होता है कभी कभी जो क्रॉप्स होती है उनके दाम एकदम से कम हो जाते हैं, तो सरकार पहले से डिक्लेयर कर देती है कि ये जो पर्टिकुलर क्रॉप है हम इसको इतने रुपए पे लेंगे। ये जो कितने रुपए पे लेंगे उसको बोला जाता है minimum support price. Minimum support price को डिसाइड करता है C A C P, commission for agricultural cost and prices, ठीक है। तो ये डिसाइड करता है कि किसी क्रॉप के लिए कितना एम एस पी होगा। उसके बाद ये जो अपनी रिकमेंडेशन है वो देता है किसको, cabinet committee on economic affairs. तो जो cabinet committee on economic affairs होती है वो डिसाइड करती है कि हाँ भाई ये बात सही है। तो ये सारे फैक्ट याद रखना। तो अभी इन्होंने अप्रूव किया है कि जो मिनिमम सपोर्ट प्राइस होगी खरीफ क्रॉप के बारे के लिए, आपको पता होगा हमारे India में तीन क्रॉप सीजन होते हैं, खरीफ, राबी और जायद, ये तीन क्रॉप सीजन्स होते हैं। तो खरीफ क्रॉप्स में जो भी क्रॉप्स है उनकी मिनिमम सपोर्ट प्राइस को इंक्रीज कर दिया गया है। यह डिसीजन लिया गया cabinet committee on economic affair, जिसको हेड कौन करते हैं, प्राइम मिनिस्टर साहब, और अभी हमारे प्राइम मिनिस्टर है नरेंद्र मोदी जी। क्लियर हो गया। अगले इंपॉर्टेंट करंट अफेयर पे चलते हैं। मुंबई बैक्टोरियन अच्छा एक और बात और याद, इस इस इन्फोग्राफिक से आप क्या याद कर सकते हो, इस इन्फोग्राफिक से आप याद कर सकते हो कि आपकी खरीफ खरीफ क्रॉप कौन कौन सी होती है, जैसे पैडी, पैडी का मतलब राइस, उसके अलावा मेज, तूर दाल, मूंग दाल, कॉटन, सोयाबीन, ग्राउंडनट, ये सारी आपकी खरीफ क्रॉप है। अगला इंपॉर्टेंट करंट अफेयर है वो है आपकी यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स के रिलेशन में। आपको पता होगा वर्ल्ड हेरिटेज साइट क्या होती है, कुछ ऐसी साइट होती है जो ह्यूमन हिस्ट्री में या कल्चरल हिस्ट्री के लिए काफी इंपॉर्टेंट होती हैं। इनको प्रिजर्व करने के लिए यूनेस्को एक प्रोग्राम चलाता है जिसको बोलते हैं वर्ल्ड हेरिटेज सिटी। इसके इसमें क्या होता है, वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स, इसमें क्या होता है जो दुनिया की इंपॉर्टेंट साइट्स हैं उनको रिकॉग्नाइज करता है यूनेस्को। तो इसमें India की भी बहुत सारी साइट्स रिकॉग्नाइज है। ये साइट्स आपकी कल्चरल साइट हो सकती है या नेचुरल साइट हो सकती है। आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताना आप as per till date India की कितनी कल्चरल और नेचुरल साइट्स को यूनेस्को ने वर्ल्ड हेरिटेज साइट का दर्जा दे रखा है। और यह भी बताइए किस देश की सबसे ज्यादा साइट्स जो हैं वर्ल्ड हेरिटेज साइट की कैटेगरी में आती हैं।
अब बात करते हैं, ये जो वर्ल्ड हेरिटेज साइट है उसमें अब India की आ, आ, तीन और साइट्स आएंगी। वो तीन साइट कौन कौन सी हैं? ये तीन नई साइट्स हैं Elephanta, Chhatrapati Shivaji Maharaj Terminus and Victoria and Art Deco ensembles. ये तीनों की तीनों साइट्स कहां पे है? मुंबई में है, मुंबई महाराष्ट्र में है। तो अब ये तीनों साइट्स भी क्या है, यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट की लिस्ट में आएंगी। उसके अलावा यूनेस्को एक और प्रोग्राम चलाता है जिसको बोलते हैं वर्ल्ड हेरिटेज सिटी या वर्ल्ड हेरिटेज लिस्ट। तो इसमें अभी तक India का अहमदाबाद जो शहर है वो आता था, अब इसके बाद मुंबई भी आने लगेगा इसमें। वर्ल्ड हेरिटेज लिस्ट में India के दो शहर आते हैं, एक आता है अहमदाबाद सबसे पहला और दूसरा मुंबई। सारे डेटा क्लियर हो गए, अब आगे चलते हैं। sports अथॉरिटी ऑफ India का नाम रीनेम कर दिया गया है। जो जो एक ऑर्गेनाइजेशन है sports अथॉरिटी ऑफ India, इसको अब बोला जाएगा sports India. Sports India. Sport minister हमारे कौन है? राज्यवर्धन सिंह राठौर। इन्होंने बोला है जो sports अथॉरिटी ऑफ India है, जो sports को रेगुलेट करती है India में, अब उसको sports India बोला जाएगा। स्पोर्ट अथॉरिटी ऑफ India के बारे में अगर हम जान लें तो हमारे ये देश की एपेक्स नेशनल sports बॉडी है जो नाइनटीन एटी फोर में बनाई गई थी, नाइनटीन एटी फोर में। और इसका हेडक्वार्टर कहां पे है? जवाहरलाल नेहरू स्टेडियम दिल्ली में है, जवाहरलाल नेहरू स्टेडियम दिल्ली। तो प्लीज याद रखना, मैंने अभी आपको क्या बताया sports अथॉरिटी ऑफ India के बारे में। इसके मिनिस्टर राज्यवर्धन सिंह राठौर, इसका नया नाम sports India, ये नाइनटीन एटी फोर में बनाया गया था, जब हम वर्ल्ड कप जीत गए थे उसके बाद बना दिया था sports अथॉरिटी ऑफ India. और इसका हेडक्वार्टर है जवाहरलाल नेहरू स्टेडियम दिल्ली। यू ए ई का कॉन्सुलेट स्टैब्लिश किया जाएगा हैदराबाद में। आपने सुना होगा एम्बेसी वगैरह आप सुनते हो ना, एम्बेसीज न्यू दिल्ली में होती है ज्यादातर, तो उसी तर, उसी तर्ज पर यू ए ई का कॉन्सुलेट कहां पे बनेगा? हैदराबाद में। तेलंगाना के चीफ मिनिस्टर जिनका नाम है के चंद्रशेखर राव और शेख अब्दुल्ला बिन जायद अल नाहम जो कि जो कि यू ए ई के फॉरेन मिनिस्टर हैं, तो इन्होंने ये बोला है कि क्या कहते हैं India में के बीच में कोऑपरेशन वगैरह एनहांस करने के लिए एक यू ए ई कॉन्सुलेट ऑफिस बनाया जाएगा हैदराबाद में। Is that clear? तो अगर ऐसा पूछा जाता है यू ए ई का कॉन्सुलेट India में कहां बनना है? हैदराबाद में। सी सी आई जिसका फुल फॉर्म है competition commission of India, competition commission of India India की एक बॉडी है, स्टैट्यूटरी बॉडी है, जो कि इंश्योर करती है कि कंपनीज के बीच में कंपटीशन जो है वो फेयर हो। कंपटीशन प्रमोट करने के लिए, फेयर कंपटीशन को प्रमोट करने के लिए ये बॉडी बनाई गई थी। और अगर मान लीजिए कोई भी इलिसिट टाइप की एक्टिविटी हो रही है किसी कंपनी के द्वारा तो उसको चेक किया जा सके, कुछ भी अनफेयर प्रैक्टिसेस अपनाई जा रही है उनको चेक किया जा सके, उसके लिए कंपटीशन कमीशन ऑफ India. इस कंपटीशन कमीशन ऑफ India ने अभी एक आ, एक वो आया था, प्रपोजल आया था, उसको अप्रूव कर दिया है। ये प्रपोजल था मर्जिंग को लेके, भारती इंफ्राटेल और इंडस टावर्स जो है वो मर्ज हो रहे थे, तो इसी प्रपोजल को अप्रूव कर दिया गया है। भारती एयरटेल ओन्ड भारती इंफ्राटेल लिमिटेड और क्या कहते हैं इंडस टावर लिमिटेड, इन दोनों का मर्जर होगा। तो अगर ये पूछा जाता है कि भारती इंफ्राटेल का मर्जर किसके साथ हो रहा है, भारती इंफ्राटेल का मर्जर हो रहा है इंडस टावर लिमिटेड के साथ। ये फैक्ट आपको याद रखना है यहां से।
इंडस टावर लिमिटेड जो है वो लार्जेस्ट टावर कंपनी है India की, और इसका अगर मार्केट शेयर देखा जाए तो सत्ताईस परसेंट है, सत्ताईस percent. Are you getting it? अब आगे चलते हैं। India जो है, अगला करंट अफेयर बताता है कि India जो है वो उन्नीसवां World Congress of Food Science and Technology को होस्ट करेगा। India क्या होस्ट करेगा? World Congress of Food Sciences and Technology. Nineteenth World Congress of Food Sciences and Technology को India होस्ट करेगा। पेपर में अगर यह पूछा जाता है कि जो International Union of Food Sciences and Technology दो हज़ार अठारह कहां पे होस्ट हुआ था, तो याद रखना ये होस्ट हुआ था नवी मुंबई में, और ये होगा कब? अक्टूबर से तेईस से लेकर सत्ताईस, मतलब ऑलरेडी हो चुका है। इसकी अगर हम थीम की बात करें तो इसकी थीम क्या है? पच्चीस billion meals a day by twenty twenty five with healthy, nutritious and safe and deserving foods. ठीक है। उसके अलावा अगर आपसे यह पूछा जाता है कि फसाई जो एक हमारे यहाँ ऑर्गेनाइजेशन है फूड सेफ्टी को इंश्योर करने के लिए, उसके जो सी ई ओ हैं इनका नाम है Pawan Agarwal. Food Safety and Standard Association of India, ठीक है। तो इसके सी ई ओ कौन है? पवन अग्रवाल। उसके अलावा फूड प्रोसेसिंग इंडस्ट्री के मिनिस्टर कौन है? वो है श्रीमती हरसिमरत कौर बादल, श्रीमती हरसिमरत कौर बादल। याद हो गया अच्छे से। अब चलते हैं नेक्स्ट करंट अफेयर के बारे में। Numaligarh refinery limited, Numaligarh refinery limited जो है वो पहली ऑयल पी एस यू बन गई है जो कि ऑनलाइन लीगल कंप्लायंस को इंट्रोड्यूस करेगी। India की पहली ऑयल पी एस यू जो कि ऑनलाइन लीगल कंप्लायंसेस को इंश्योर करेगी, इंट्रोड्यूस करेगी, वो कौन सी है? उसका नाम है Numaligarh refinery limited. Numaligarh refinery limited कहां पे स्थित है? ये आसाम में है और ये पहली पी एस यू बन गई है जो कि अडॉप्ट करेगी ऑनलाइन लीगल कंप्लायंस सिस्टम, जिसका नाम होगा लीगाट्रिक्स। तो अगर कोई आपसे पूछता है लीगाट्रिक्स क्या है, लीगाट्रिक्स है ऑनलाइन लीगल कंप्लायंस सिस्टम। ये इंट्रोड्यूस किया गया है नुमालीगढ़ रिफाइनरी लिमिटेड के द्वारा जो कि आसाम में है। ये India की ऐसी पहली पी एस यू होगी। ये जो लेगाट्रिक्स है ये compliance cloud based compliance management system है जो कि इनॉग्रेट किया गया है नुमालीगढ़ रिफाइनरी लिमिटेड के मैनेजिंग डायरेक्टर एस के बरुआ के द्वारा। ये जो एक स्टेप है वो डिजिटल India मिशन में कंट्रीब्यूट करेगा। क्लियर हो गया नुमालीगढ़ रिफाइनरी लिमिटेड। अब आगे चलते हैं। दिल्ली गवर्नमेंट जो है उन्होंने गवर्नमेंट स्कूल्स के कुरिकुलम में हैप्पीनेस का कुरिकुलम ऐड किया है। दिल्ली गवर्नमेंट जिसके सी एम है अरविंद केजरीवाल और दलाई लामा ने मिलकर लॉन्च किया है हैप्पीनेस क्यूरिकुलम फॉर स्टूडेंट्स, जो कि नर्सरी से लेकर क्लास आठ तक पढ़ते हैं गवर्नमेंट स्कूल्स में। इसके हिसाब से क्या होगा, पैंतालीस मिनट की हैप्पीनेस क्लास की जाएगी। इस हैप्पीनेस क्लास में बच्चों को मेडिटेशन, वैल्यू एजुकेशन और मेंटल एक्सरसाइज करवाई जाएंगी, जिससे बच्चों की हैप्पीनेस पे ध्यान दिया जा सके।
तो अगर आपसे कोई ये पूछता है हैप्पीनेस क्यूरिकुलम किस State या यूनियन टेरिटरी ने लॉन्च किया है, तो दिल्ली ने लॉन्च किया है। सिमिलरली अगर आपसे पूछते हैं कि India में ऐसा पहला कौन सा राज्य है जिसने हैप्पीनेस डिपार्टमेंट स्टेब्लिश किया है, तो वो है madhyapradesh. आगे चलते हैं, Bhitarkanika national park. Bhitarkanika national park कहां पे है? उड़ीसा में है। तो भितरकनिका नेशनल पार्क ने जो है वो लार्जेस्ट हैबिटेट बन गया किसका? इंडेंजर्ड एस्चुराइन क्रोकोडाइल्स का। हैबिटेट का मतलब होता है घर। तो जो मगरमच्छ होते हैं जो एस्चुरीज में पाए जाते हैं, जो इंडेंजर्ड हैं, उनका लार्जेस्ट हैबिटेट क्या है? भितरकनिका national park. इसमें से क्या पूछा जा सकता है, भितरकनिका नेशनल पार्क कहां पे है? तो ये है उड़ीसा में। उड़ीसा के भी कहां पे है? तो केंद्रापारा डिस्ट्रिक्ट में है ये। यहां पे कम से कम एक सौ एक नेस्टिंग साइट्स है इन क्रोकोडाइल्स की, ठीक है। और ये अगर हम बात करें सुंदरबन की, तो ये हमारी हमारे कंट्री का लार्जेस्ट मैनग्रोव कवर भी है। अगला इंपॉर्टेंट Currentaffairs है भे, भेदियन खालम, भेदियन खालम फेस्टिवल के बारे में। भेदियन खालम जो फेस्टिवल है ये मेघालय में मनाया जाता है। कहां पे? मेघालय में। ये जो फेस्टिवल है ये चार दिन चलता है और ये एनुअल कल्चरल फेस्टिवल है। ये हर साल होता है और ये कहां पे होता है? मेघालय के जोवई टाउन में। जोवई एक टाउन होगा मेघालय में, वहां पे ये फेस्टिवल कंडक्ट होता है। भेदइन कालम, देखिए इसको याद कर लीजिए, भेदी इन खालम, भेदी इन खालम, भेदी इन खालम जो फेस्टिवल है ये मेघालय में होता है, ठीक है। The festival witnessed colourful display of twelve rots और रथ, मतलब बारह रथों का कलरफुल डिस्प्ले होता है एट the sacred pool, जिसको बोलते हैं एतनार। क्लियर हो गया। भेदन भेदी इन खालम जो है वो कहां पे सेलिब्रेट होता है? मेघालय में होता है। अब आगे चलते हैं, छत्तीसगढ़ की जो गवर्नमेंट है वो उसने डिसाइड किया है कि वो एक ट्राइबल म्यूजियम सेटअप करेंगे। कहां पर? नए रायपुर में। नए रायपुर में सत्ताईस करोड़ के खर्चे के बाद एक बाईस एकड़ के एरिया में ट्राइबल म्यूजियम खोला जाएगा। इस म्यूजियम का नाम रखा जाएगा शहीद वीर नारायण सिंह। तो अगर आपसे कोई पूछता है शहीद वीर नारायण सिंह क्या चीज है या कहां पे स्थित है ये म्यूजियम, तो ये एक ट्राइबल म्यूजियम है और ये नए रायपुर छत्तीसगढ़ में स्थित है, ठीक है। ये ठीक है। और उसके अलावा अगर ये पूछा जाता है शहीद वीर नारायण सिंह कौन है, तो ये एक फ्रीडम फाइटर है जो छत्तीसगढ़ से बिलोंग करते थे और इन्होंने फ्रीडम स्ट्रगल ऑफ अठारह सौ सत्तावन में पार्टिसिपेट किया था। उसके अलावा tribal culture and language academy भी सेटअप की जाएगी छत्तीसगढ़ में। Tribal culture and language academy भी सेटअप की जाएगी कहां पे? छत्तीसगढ़ में। Is that clear? आगे चलते हैं, एक गेमिंग यूनिवर्सिटी बनाई जा रही है। गेमिंग यूनिवर्सिटी ये कहां पे बनाई जाएगी? आंध्र प्रदेश में। ये बताया है यूनेस्को ने। यूनेस्को ने एक एग्रीमेंट साइन किया है आंध्र प्रदेश गवर्नमेंट के साथ कि डिजाइन यूनिवर्सिटी फॉर गेमिंग ये बनाई जाएगी विशाखापट्टनम आंध्र प्रदेश में। Design university for gaming in ये स्टेब्लिश की जाएगी विशाखापट्टनम में। क्लियर है? तो अगर ये पूछा जाता है India में गेमिंग यूनिवर्सिटी कहां सेटअप हो रही है? आंध्र प्रदेश के विशाखापट्टनम शहर में। इसको कौन सेटअप कर रहा है? यूनेस्को और आंध्र प्रदेश गवर्नमेंट मिलके।
यूनेस्को के जो सॉरी जो आंध्र प्रदेश के चीफ मिनिस्टर हैं उनका नाम है चंद्रबाबू नायडू, और बाकी तो इतना ही काफी है। India की पहली टैक्सी एम्बुलेंस service जो है वो लॉन्च की गई दिल्ली में। टैक्सी एम्बुलेंस service मतलब जो चलने वाली एम्बुलेंस होगी, मतलब इस तरीके की एम्बुलेंस, ये ये इस तरीके की एम्बुलेंस होगी कि जहां पे मतलब आपको मेडिकल सर्विसेज प्रोवाइड की जाएंगी एक टैक्सी के अंदर। तो जो हमारे यूनियन मिनिस्टर हैं रोड ट्रांसपोर्ट एंड हाईवे, जिनका नाम है नितिन गडकरी, इन्होंने टैक्सी एम्बुलेंस service को स्टार्ट किया है Gurugram based startup Began Cab. Began Cab एक स्टार्टअप है जिसने ये कॉन्सेप्ट लेके आए हैं टैक्सी एम्बुलेंस service का कॉन्सेप्ट। नीति आयोग कंडक्ट करेगा India का पहला global mobility summit in September. Global mobility summit, पहला India का पहला ग्लोबल मोबिलिटी समिट, ये कहां पे कौन कंडक्ट करवा रहा है? नीति आयोग। इसका अगर हम नाम देखें तो इसका नाम है मूव ग्लोबल मोबिलिटी समिट। ये कहां पे होगा? न्यू दिल्ली में होगा सितंबर दो हज़ार अठारह में। इस समिट को इनॉग्रेट करेंगे पीएम नरेंद्र मोदी। इस समिट में फोकस किया जाएगा छह चीजों पर, जो जो कि है asset utilization and service, comprehensive electrification, alternative energy, reinventing public transport, logistic and good transport, data analytics and mobility. अगर आपसे कोई ये पूछता है नीति आयोग का क्या फुल फॉर्म है, तो नीति आयोग का फुल फॉर्म है national institution for transforming India. NITI Aayog NITI Aayog बनाया गया था प्लानिंग कमीशन को रिप्लेस करके। पहले हमारे यहाँ प्लानिंग कमीशन होता था, लेकिन इसको रिप्लेस कर दिया, इसको स्क्रैप कर दिया और नीति आयोग बनाया गया। नीति आयोग हमारे गवर्नमेंट का एक नेशनल थिंक टैंक है, थिंक टैंक है, ठीक है। और उसके अलावा ये एक एग्जीक्यूटिव बॉडी है, एग्जीक्यूटिव बॉडी है मतलब जो गवर्नमेंट के रेजोल्यूशन से बनाई गई है। फिर से बात कर लेते हैं, हमारे देश का पहला ग्लोबल मोबिलिटी समिट जिसका नाम है मूव, ये ऑर्गेनाइज करा जाएगा नीति आयोग के द्वारा दिल्ली में सितंबर महीने में। क्लियर है बात? आगे चलते हैं। पीयूष गोयल जो है हमारे, जो पीयूष गोयल जो यूनियन मिनिस्टर है कोल के लिए, इन्होंने लॉन्च किया है खान प्रहारी ऐप, खान प्रहारी ऐप। उसके अलावा एक surveillance system for unauthorised coal mining. तो अगर कोई ये पूछता है खान प्रहारी क्या है, खान प्रहारी क्या है, तो आपको पता होगा खान मतलब कोयले की खान, हिंदी में बोलते हैं ना, तो खान प्रहारी कोल माइंस के लिए बनाया गया है यूनियन मिनिस्टर ऑफ कोल के द्वारा। ये एक coal mine surveillance and management system है और मोबाइल एप्लीकेशन खान प्रहारी। प्लीज इसको याद रख लेना, बहुत छोटा फैक्टर बहुत इंपॉर्टेंट है। जम्मू एंड कश्मीर का एक गांव है जो कि gets electricity first time since independence. Oh my god, क्या फैक्ट है। जम्मू कश्मीर का पहला, मतलब जम्मू कश्मीर का एक विलेज है जिसको इंडिपेंडेंस मिलने के बाद पहली बार बिजली मिलेगी। इस गांव का नाम है नरला बम्बल, नारला नारला बाम्बाल बाम्बल नारला बाम्बाल, ठीक है।
अगर हम बात करें रोड जो है उसको कंस्ट्रक्ट किया गया है प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना के द्वारा और इलेक्ट्रिसिटी प्रोवाइड की जा रही है दीनदयाल उपाध्याय स्कीम के द्वारा। यहाँ पे घरों की घर प्रोवाइड किए जा रहे हैं लोगों को प्रधानमंत्री आवास योजना के द्वारा। तो आपको इन सारी योजनाओं के बारे में पता होना चाहिए, ये योजना कौन इंप्लीमेंट कर रहा है, ये कौन इंप्लीमेंट कर रहा है और ये इंप्लीमेंट कौन कर रहा है। जैसे कि प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना मिनिस्ट्री ऑफ रूरल डेवलपमेंट बना इंप्लीमेंट करती है, ठीक है। तो इसी तरीके से आपको योजनाओं के बारे में पता होना चाहिए, उनके बेनिफिशियरीज के बारे में पता होना चाहिए। वेस्ट बंगाल के चीफ मिनिस्टर जो हैं उन्होंने डिसाइड किया है कि जो लग्जरी ट्रैवल होता है उसको कट किया जाएगा मिनिस्टर के लिए। मतलब अभी क्या होते हैं, जो मिनिस्टर्स होते हैं उनके पीछे मतलब दस दस गाड़ियां चलती हैं, ठीक है। तो भाई बट ऑब्वियस सी बात है इसमें गवर्नमेंट का खर्चा होगा होता। तो अब उन्होंने बोला है कि अब इस जो लग्जरी ट्रेवल होता था अब वो नहीं किया जाएगा। अब क्या कॉन्सेप्ट रन किया जाएगा, one person one car policy, एक आदमी एक कार, ठीक है। तो ये अगर पेपर में आता है one person one car policy किस State से रिलेटेड है, ये रिलेटेड है वेस्ट बंगाल के से रिलेटेड। क्या है ये पॉलिसी? ये पॉलिसी है policy it is policy which is dictating to cut the luxury travel for ministers. Is that clear? तो one person one car policy जो कि वेस्ट बंगाल का एक इनिशिएटिव है। नरेंद्र मोदी इनॉग्रेट करेंगे स्टैचू ऑफ यूनिटी को इकतीस अक्टूबर को। आपको पता होगा स्टैचू ऑफ यूनिटी क्या है, जो सरदार वल्लभ भाई पटेल हैं, जो कि हमारे आयरन मैन ऑफ India के नाम से भी जाने जाते हैं, हमारे बहुत बड़े फ्रीडम फाइटर भी रहे हैं और बहुत ज्यादा कंट्रीब्यूशन है इनके। तो इनकी एक स्टैचू बनाई जा रही है, उसी स्टैचू को इंटरप्रेट किया जाता है स्टैचू ऑफ यूनिटी के तौर पे। ये जो स्टैचू इनकी बनाई जा रही है ये बनाई जा रही है सरदार सरोवर डैम के पास और नर्मदा रिवर, ठीक है। तो जो सरदार सरोवर डैम है नर्मदा रिवर के ऊपर, उसी के पास बनाई जा रही है स्टैचू ऑफ यूनिटी। ये जो इकतीस अक्टूबर है इसको सेलिब्रेट किया जाता है as a birth anniversary of Sardar Vallabh Bhai Patel, और इसको ऐसे बोला जा रहा है कि ये दुनिया का टॉलेस्ट स्टैचू होगा, स्टैचू ऑफ यूनिटी दुनिया का टॉलेस्ट स्टैचू होगा। Memorial museums and research centre were built where the statue is installed, ठीक है। तो प्लीज स्टैचू ऑफ यूनिटी के बारे में याद रखना, ये याद रखना ये किस किस इंसान से रिलेटेड है, उसके अलावा ये कहां पे बनाया जा बनाई जा रही है, ये सारी चीजें बहुत इंपॉर्टेंट है। वेंकैया नायडू हमारे देश के ऐसे पहले सॉरी हमारे राज्यसभा के ऐसे पहले चेयरमैन होंगे जिसने कोई एम ओ you sign किया है। नॉर्मली एम ओ you countries या या फिर कंपनीज के बीच में साइन होता है, नॉर्मली इसको साइन और लोग करते हैं, लेकिन राज्यसभा के ये पहले ऐसे सी एम बन गए जिन्होंने मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग को साइन किया। For the first time in seventy six years Rajya Sabha एक एम ओ यू में एंटर हुआ है with the Senate of Rwanda के साथ, जहां पे बोला गया है कि इंटर पार्लियामेंट्री डायलॉग को प्रमोट किया जाएगा इन दो कंट्रीज के बीच में। कौन दो कंट्री? एक तरफ है India और दूसरी तरफ है रवांडा। और ये एग्रीमेंट साइन किया गया राज्यसभा के चेयरमैन राज्यसभा के चेयरमैन जिनका नाम है वेंकैया नायडू। वेंकैया नायडू हमारे India के वाइस प्रेसिडेंट भी हैं।
ये छिहत्तर साल की राज्यसभा की हिस्ट्री में पहली बार ऐसा हो रहा होगा। तो प्लीज इसीलिए बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट इवेंट है, बहुत ही ज्यादा important, so please do remember it. Venkaiah Naidu ऐसे पहले चेयरमैन बन गए राज्यसभा के जिन्होंने कोई एम ओ you sign किया as a visiting president of the Senate of Rwanda, with the visiting president of Senate of Rwanda. अगर हम राज्यसभा के बारे में कुछ बात करें तो सबसे पहली बार राज्यसभा को कॉन्स्टिट्यूट किया गया था अप्रैल तीन नाइनटीन फिफ्टी टू को, अप्रैल थ्री नाइनटीन फिफ्टी टू को, और इसकी पहली सिटिंग हुई थी मई तेरह को। राज्यसभा को काउंसिल ऑफ State भी बोला जाता है, जो कि हमारे पार्लियामेंट का अपर हाउस है। इसकी मैक्सिमम स्ट्रेंथ दो सौ पचास है और जिसका कार्यकाल छह साल का होता है। ये एक परमानेंट हाउस है, मतलब ये डिसॉल्व नहीं होता कभी भी, ठीक है। अभी के टाइम में दो सौ पैंतालीस इसके मेंबर है सैंक्शन स्ट्रेंथ, जिसमें से दो सौ तैंतीस इलेक्ट होते हैं और बारह नॉमिनेट किए जाते हैं प्रेसिडेंट के द्वारा। आगे है हरियाणा जो है वो टॉप State बन जाएगा in terms of per capita revenue collection collection under G S T. आप पता आपको पता होगा गुड्स एंड सर्विसेज टैक्स है जो कि इनडायरेक्ट टैक्स है, तो इसमें जो कलेक्शन हुआ है और उसका अगर हम पर कैपिटा निकालें, मतलब मान लीजिए अगर सौ रुपए कलेक्ट हुए हैं बीस लोगों की पॉपुलेशन में, तो पर कैपिटा जो कलेक्शन हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, फाइव रुपीज पर पॉपुलेस। तो पर कैपिटा रेवेन्यू कलेक्शन में हरियाणा नंबर वन पे है। Haryana is also the fourth highest generator of e way bills. H R D minister ने इनॉग्रेट किया है सत्रहवां वर्ल्ड संस्कृत कॉन्फ्रेंस, कहां पर? कनाडा में। हाँ, आपको पता होना चाहिए हमारे जो एच आर डी मिनिस्टर हैं यानी human resource human resource development minister, उनका नाम क्या है? प्रकाश जावड़ेकर। प्रकाश जावड़ेकर ने सत्रहवां वर्ल्ड संस्कृत कॉन्फ्रेंस इनॉग्रेट किया कनाडा में। देखिए संस्कृत कॉन्फ्रेंस यानी वर्ल्ड संस्कृत कॉन्फ्रेंस हर साल होता है, ठीक है, ये हर साल होता है और ये दुनिया के अलग अलग जगहों पे होता है। यहाँ पे डिस्कस किया जाता है जो वैदिक लिटरेचर है, संस्कृत लिटरेचर है, उन सब के बारे में। तो सत्रहवां जो वर्ल्ड संस्कृत कॉन्फ्रेंस है ये कहां पे इनॉग्रेट किया गया? वैंकूवर कनाडा में। यहाँ पे डिस्कशन होंगे जैसे कि वैदिक लिटरेचर के बारे में, संस्कृत, बुद्धिस्ट, मानूस के बारे में, मीमांसा के बारे में, तो ये सारी चीजों के ऊपर डिस्कशन होगा। वर्ल्ड संस्कृत कॉन्फ्रेंस जो है अलग अलग कंट्रीज में होता है और ये एक तीन साल में एक बार होता है, ठीक है। और अब तक तीन बार ये India में भी हो चुका है। इस बार ये सत्रहवां वर्ल्ड संस्कृत कॉन्फ्रेंस है जो कि वैंकूवर कनाडा में हो रहा है। क्लियर। अगला Currentaffairs है ईस्ट कोस्ट रेलवे जो है उसने छह लिमिटेड हाइट सबवेज बनाए हैं in less than five hours. ये एक रिकॉर्ड बन गया है। देखिए with the aim of eliminating all unmanned level crossing gates. Unmanned, देखिए आपको क्या होता है, अभी क्या होती है जो जैसे ट्रेन की जो रेल पटरी होती है वहीं पे गेट लगा रहता है जिसको हम लोग बोलते हैं रेलवे फाटक, ठीक है, तो उससे लोग क्रॉस करते थे, इसी क्रॉसिंग को बोलते हैं अनमेंड लेवल क्रॉसिंग, ठीक है। तो अब इसकी वजह से बहुत सारे एक्सीडेंट होते थे। इसको एलिमिनेट करने के लिए हम लोग एक स्कीम भी चला रहे हैं जिसका नाम है सेतु भारतम।
सेतु भारतम, तो इसमें जितनी भी अनमेंड अनमेंड लेवल क्रॉसिंग्स हैं उनको एलिमिनेट किया जा रहा है। तो इसी के तहत जो ईस्ट कोस्ट रेलवे है उसने छह लिमिटेड हाइट सबबेस बनाए हैं संबलपुर डिवीजन में in less than five hours. Clear है सारी चीजें। India का सबसे पहला इंडियन टूरिज्म मार्ट होस्ट किया जा रहा है न्यू दिल्ली में। India का पहला पहली बार इंडियन टूरिज्म मार्ट होस्ट किया जा रहा है कहां पर? न्यू दिल्ली में। टूरिज्म मिनिस्ट्री ने फेथ फाउंडेशन के साथ मिलकर ऑर्गेनाइज किया इंडियन टूरिज्म मार्ट पहली बार सितंबर विज्ञान भवन न्यू दिल्ली में। इसका मेन एम क्या है? टूरिज्म सेक्टर को हमारे देश में प्रमोट करना और फॉरेन टूरिस्ट अराइवल को डबल करना। अगला जो इंपॉर्टेंट Currentaffairs है वो है गवर्नमेंट ने नॉइस स्टैंडर्ड्स को सेट किया है एयरपोर्ट्स के लिए। जो एयरपोर्ट्स होते हैं वहां पे काफी आवाज होती है, तो उसी चीज को मिटिगेट करने के लिए, नॉइस पॉल्यूशन को मिटिगेट करने के लिए नॉइस स्टैंडर्ड्स डिक्लेयर किए गए हैं। और ये स्टैंडर्ड्स क्या है कि डे टाइम में पचहत्तर डेसिबल, आपको ये पता होना चाहिए नॉइस की जो यूनिट होती है वो क्या होती है, डेसिबल, डेसिबल। तो इन्होंने ये बोला है कि पचहत्तर डेसिबल से दिन में ज्यादा आवाज नहीं होनी चाहिए और रात में पैंसठ डेसिबल से ज्यादा आवाज नहीं होनी चाहिए। और उन्होंने बोला है ये लिमिट एक्सक्लूड कर दी जाएगी अगर कोई डिफेंस एयरक्राफ्ट फ्लाई कर रहा है या लैंड कर रहा है। क्लियर है? चलिए आप लोग मुझे कमेंट सेक्शन में ये बताना, ह्यूमंस के लिए सेफेस्ट लिमिट क्या है नॉइस की, कि इंसान के लिए जो सेफ लिमिट कही जाती है नॉइस की वो क्या है, कितनी है वो लिमिट। क्लियर है क्वेश्चन? ऐसा क्वेश्चन पूछा जा सकता है। देखिए इसी तरीके से क्वेश्चन बनाए जाते हैं, Currentaffairs में आता कुछ है और क्वेश्चन कुछ आता है, तो ये चीज आप चेक करना और मुझे बताना। Central government granted institution of eminence status to six institute. अच्छा, तो देखिए अभी मैं इसके बारे में आपको कॉन्टेक्स्ट और बैकग्राउंड बताता हूं। देखिए हमारे यहाँ एक इंस्टीट्यूशन ऑफ एमिनेंस का स्टेटस बनाया गया है, एस्टेब्लिश किया गया है, और इस स्टेटस के तहत क्या किया जाता है, हमारे देश के जो अच्छे अच्छे इंस्टीट्यूशंस हैं उनको रिकॉग्नाइज किया जाता है। और उनको रिकॉग्नाइज करने का मेन क्या होता है कि इनको एक बार अगर रिकॉग्नाइज कर लिया तो यहाँ पे एक हजार करोड़ रुपए इन्वेस्ट किए जाएंगे अगले पांच सालों में और उनको वर्ल्ड क्लास का बनाया जाएगा। सो that अभी जो हमारे एक भी institute top five institute five hundred institute में नहीं आते हैं वो आने लगेंगे इसके बाद। ठीक है, तो हमारी कोशिश है कि हमारे ज्यादा से ज्यादा इंस्टीट्यूट, हमारे इंस्टीट्यूशंस हैं, कॉलेज या universities हैं, वो वर्ल्ड रैंकिंग में आगे आए। ठीक है, तो देखिए इंस्टीट्यूशन ऑफ एमिनेंस स्कीम जो है वो आई थी ताकि हायर एजुकेशन इंस्टीट्यूशन को टॉप पाँच सौ वर्ल्ड रैंकिंग में लाया जाए आने वाले दस सालों के अंदर, और फिर बाद में टॉप हंड्रेड में लेके आया जाए। इस स्कीम के तहत वर्ल्ड क्लास टीचिंग और रिसर्च फैसिलिटीज को स्टेब्लिश किया जाता है। चलिए आप मुझे कमेंट सेक्शन में ये बताना, इंस्टीट्यूशन ऑफ एमिनेंस का कॉन्सेप्ट किस कमेटी के द्वारा दिया गया था, किस कमेटी ने बताया था कि हमें इंस्टीट्यूशन ऑफ एमिनेंस जैसा कॉन्सेप्ट रन करना चाहिए।
आंध्र प्रदेश ने टॉप किया है ease of doing business ranking में। आपको पता होगा ease of doing business ranking जो है India में, वो क्या करता है, जो India के अलग अलग स्टेट्स हैं वहां पे कितना आसान है बिजनेस करना, उसके लिए एक रैंकिंग पब्लिश की जाती है जिसका नाम है एज ऑफ डूइंग बिजनेस। अगर वर्ल्ड लेवल पे जो कंट्रियों के लिए ease of doing business index होता है, ये रिलीज किया जाता है वर्ल्ड बैंक के द्वारा। वही यही कॉन्सेप्ट को India ने भी अपने लिए इंप्लीमेंट किया है, जिसमें India के जितने भी राज्य हैं उनको इस इंडेक्स की मदद से क्या किया जाता है, आ, उनकी रैंकिंग की जाती है। तो India के लिए रैंकिंग कौन बनाता है? ये बनाता है वर्ल्ड बैंक और India का जो department of industrial policy and promotion है, ये डिपार्टमेंट है ministry of commerce and industry के अंतर्गत। तो ये दोनों मिलके सारे देश के राज्यों को क्या करते हैं, रैंक करते हैं। दो हज़ार अठारह के लिए अगर बात की जाए तो आंध्र प्रदेश ने इसको इसमें टॉप किया है और दूसरे नंबर पे आया है तेलंगाना। अगर madhyapradesh की बात की जाए तो इस रैंकिंग के हिसाब से madhyapradesh है सेवेंथ नंबर पे। I hope everything is very very clear to you. अब हम लोग आगे चलते हैं। बिहार जो है, बिहार हमारे देश का या दुनिया का world cheapest clean drinking water पाने वाला या प्रोवाइड करने वाला राज्य बन गया है। सुलभ इंटरनेशनल ने एक कॉन्सेप्ट इंट्रोड्यूस किया जिसको बोलते हैं सुलभ शौचालय। सुलभ इंटरनेशनल ने इंट्रोड्यूस किया था एक कॉन्सेप्ट सुलभ शौचालय, जो आपने देखा होगा ना, हर जगह सुलभ शौचालय बनी रहती है, दो रुपए देके आप वहां पे जा सकते हो, शौच वगैरह कर सकते हो, ठीक है। तो ये जो सुलभ इंटरनेशनल है, जिसने कॉस्ट इफेक्टिव, इसी सुलभ इंटरनेशनल ने एक cost effective innovative water project run किया है, जिसकी मदद से चीपेस्ट ड्रिंकिंग वाटर प्रोवाइड किया जाएगा और ये दुनिया का चीपेस्ट ड्रिंकिंग वाटर प्रोजेक्ट होगा। इसमें पचास पैसे में एक लीटर पानी प्रोवाइड किया जाएगा, पचास पैसे में एक लीटर पानी। First of such a water project was launched in Bihar Darbhanga district में ये लॉन्च किया जाएगा। इसका इस प्रोजेक्ट का नाम रखा गया है सुलभ जल। सुलभ जल क्या करेगा, जो कंटेमिनेटेड पॉन्ड होंगे या रिवर्स होंगे उनको ट्रीट करेगा और सेफ ड्रिंकिंग वाटर बनाएगा। टोटल कॉस्ट जो है इस प्रोजेक्ट की वो है बीस लाख रुपए। Sulabh international social service organisation जो है और एक फ्रेंच कंपनी है, उन्होंने मिलके बीस लाख इंस्टॉल्ड इंस्टॉल्ड बीस लाख का pond based water treatment plant in Madhusudan Kanti village में उन्होंने लगाया हुआ है। तो प्लीज अब ये याद रखना कि जो सुलभ जल कॉन्सेप्ट है या प्रोजेक्ट है ये कहां पे रन किया जा रहा है, ये बिहार के दरभंगा डिस्ट्रिक्ट में रन किया जा रहा है। ये कौन सी ऑर्गेनाइजेशन रन कर रही है, तो सुलभ इंटरनेशनल और एक फ्रेंच की कोई कंपनी है, फ्रेंच की कंपनी है, वो दोनों मिलकर इस कॉन्सेप्ट को रन कर रहे हैं। Is that clear? याद हो गया। कैबिनेट ने जुलाई अठारह को कुछ प्रपोजल को सहमति दी अपनी, जैसे कि मेडिकल कॉलेज बनाया जाएगा सालेमपुर देवरिया यू पी में, और बाकी आप लोग पढ़ सकते हैं, इतना कुछ इंपॉर्टेंट है नहीं।
गवर्नमेंट ने यह बोला है कि वो माइक्रो डॉट टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करेंगे सो that जो गाड़ियों की चोरी होती है उसको मिटिगेट किया जा सके। इस इस स्कीम या इस टेक्निक में क्या किया जाएगा, thousand of small dots laser को बना लगाया जाएगा या स्प्रे किया जाएगा हर एक गाड़ी के ऊपर with a vehicle identification number on all over the vehicle's body including their engines. मतलब जो गाड़ियां होती हैं, अभी गाड़ियां चोरी हो जाती हैं, चोरी होने के बाद जो चोर लोग होते हैं वो क्या करते हैं, उसकी बॉडी को चेंज कर देते हैं, पर इंजन सेम रहता है। तो अब क्या किया जाएगा, इस माइक्रो डॉट टेक्नोलॉजी की इसकी मदद से हजारों हजारों इतने स्मॉल डॉट्स बनाए जाएंगे और इस स्मॉल डॉट से उस गाड़ी और उस इंजन पे उस ओनर का व्हीकल आइडेंटिफिकेशन नंबर लिखा जाएगा, जिसकी मदद से हमें पता चल सकेगा कि ये गाड़ी किसकी है। ये जो टेक्निक है माइक्रो डॉट, इस टेक्निक का नाम है माइक्रो डॉट, और ये ऐसा बोला जाता है कि इसमें बिल्कुल इंपॉसिबल होता है कि आप इन डॉट को हटा सको। ठीक है, तो प्लीज इसके बारे में याद रखना कि माइक्रो डॉट टेक्नोलॉजी सरकार किस चीज के लिए यूज करेगी, in order to stop the thefts, vehicle thefts. अगला इंपॉर्टेंट Currentaffairs है prevention of corruption amendment bill के रिलेशन में। राज्यसभा ने prevention of corruption amendment bill को पास कर दिया है। इसमें क्या है, देखिए, करप्शन जो प्रिवेंशन ऑफ करप्शन बिल है दो हज़ार तेरह, इसमें क्या होता है, अगर कोई भी गवर्नमेंट ऑफिशियल ब्राइब लेता हुआ देता हुआ पकड़ा जाता है तो उसको जेल की टर्म होती थी सात साल की। ठीक है, और इसमें यह बोला जाता था अगर if the payment of the bribe is reported to the authorities within two week you could avoid punishment under this new law. ठीक है, तो अगर मान लीजिए अगर दो हफ्तों के अंदर आप बता बता दोगे कि आपको किसी ने ब्राइब देने वगैरह की कोशिश की थी या आपने अंडर प्रेशर ब्राइब लिया है तो आपको कोई सजा नहीं होगी। तो ये अब इसमें अमेंडमेंट आया है सो that आपको पनिशमेंट ना मिल सके। World class exhibition on four eminent personalities of Bengal to be hosted at Kolkata. मतलब एक एग्जीबिशन लगाया जा रहा है चार इमिनेंट पर्सनैलिटीज के ऊपर, जैसे कि रविन्द्रनाथ टैगोर, सुभाष चंद्र बोस, बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय और श्यामा प्रसाद मुखर्जी के ऊपर। ठीक है, तो ये जो एग्जीबिशन है परमानेंट एग्जीबिशन, ये ओपन किया जाएगा जो हमारी नेशनल लाइब्रेरी है कोलकाता में, उसमें। तो अगर आपसे ये पूछा जाता है कि अभी डिसाइड किया कहां किया गया है, वर्ल्ड क्लास परमानेंट एग्जीबिशन लगाया जाएगा, परमानेंट यानी हमेशा चलता रहेगा ये एग्जीबिशन, तो ये कहां पे ओपन हो रहा है, तो ये ओपन हो रहा है नेशनल लाइब्रेरी कोलकाता। और ये हमारे जो मिनिस्टर ऑफ कल्चर है श्री राघवेंद्र सिंह, उन्होंने ये बात अनाउंस की थी। अगला इंपॉर्टेंट Currentaffairs क्या है, जो वेस्ट बंगाल की गवर्नमेंट है उसने एक रेजोल्यूशन पास किया है कि वेस्ट बंगाल का नाम बदल के बांग्ला रखा जाएगा। क्या रखा जाएगा? बांग्ला। इसके बारे में आपको बता देता हूं। देखिए, हमारे यहाँ पे जो स्टेट्स होते हैं इनकी जो बाउंड्री होती है, नाम होता है या इनका विभाजन होता है, इसका पूरा पूरा कंट्रोल होता है पार्लियामेंट के पास। पार्लियामेंट अपनी मन मर्जी के साथ किसी भी State की साइज, एरिया, नाम सब कुछ बदल सकता है। ठीक है, और ये जो होता है इसके लिए सिर्फ ऑर्डिनरी बिल पास करना पड़ता है।
अगर कोई राज्य चाहता है कि उनका नाम बदल जाए तो सबसे पहले उनको रेजोल्यूशन अपना पास करवाना पड़ेगा और इस रेजोल्यूशन को पार्लियामेंट भेजना पड़ता है। अब ये पार्लियामेंट की मर्जी होती है कि वो इसको एक्सेप्ट करते हैं या मना कर देते हैं या कोई एक्शन नहीं लेते। तो ये है किसी भी State के नाम बदलने की प्रक्रिया। तो बस इतना सा आपको पता होना चाहिए। public अफेयर इंडेक्स दो हज़ार अठारह, ये एक इंडेक्स है, public अफेयर इंडेक्स। इस इंडेक्स के हिसाब से हमारे देश का जो बेस्ट गवर्न्ड State है वो है केरला, और सबसे बुरी तरीके से गवर्न किए जाने वाला State है वो है बिहार। तो ये दोनों चीजें याद रखना। public अफेयर इंडेक्स के हिसाब से दो हज़ार अठारह में सबसे अच्छा State कौन सा निकल के आया है, वो ये है केरला। और अगर हम स्मॉलर स्टेट्स की बात करें तो उसमें बेस्ट गवर्न्ड State है हिमाचल प्रदेश और वर्स्ट है मेघालय, इन स्मॉलर State की कैटेगरीज में। ठीक है, तो public अफेयर इंडेक्स, चलिए ये बताइए, मुझे एकदम से क्लिक किया, ये बताना public अफेयर इंडेक्स जो है India में, इसको कौन सी ऑर्गेनाइजेशन रिलीज करती है या पब्लिश करती है? Is that clear? Karnataka India का टॉप State बन गया in in terms of producing the renewable energy. अगर आपसे यह पूछा जाता है कि रिन्यूएबल एनर्जी के क्षेत्र में India में कौन सा ऐसा State है जो सबसे ज्यादा रिन्यूएबल एनर्जी, रिन्यूएबल एनर्जी का मतलब solar energy, wind energy, right, geothermal energy, तो इस टाइप की एनर्जीज में कौन सा ऐसा राज्य है जो हमारा सबसे ज्यादा रिन्यूएबल एनर्जी को प्रोड्यूस करता है, तो याद रखना that is Karnataka. Karnataka की टोटल इंस्टॉल्ड कैपेसिटी हो गई twelve point three gigawatts in renewable energy. Second number पे आता है तमिलनाडु। वर्ल्ड का लार्जेस्ट सोलर पार्क जो है, जो कि सोलह हज़ार पांच सौ करोड़ की लागत से स्टैब्लिश किया जा रहा है, ये स्टैब्लिश किया जा रहा है पावागढ़ इन कर्नाटका टुमकुरु डिस्ट्रिक्ट में। ठीक है, और इसी को शक्ति स्थल के नाम से भी जाना जाएगा। ये जो सोलर पार्क है यहाँ पे दो हज़ार मेगावाट की कैपेसिटी होगी, मतलब दो हज़ार मेगावाट सोलर एनर्जी को अपन हार्नेस कर सकते हैं। ठीक है, तो प्लीज याद रखना वर्ल्ड का लार्जेस्ट सोलर पार्क कहां पे बनाया जा रहा है, ये बनाया जा रहा है कर्नाटका में, और इसी को ही शक्ति स्थल के नाम से बाद में जाना जाएगा। India का second largest oil supplier Iran बन गया है। देखिए India का, India आपको पता होगा, India जो है वो ऑयल को इंपोर्ट करती है अपनी नीड्स के लिए। ठीक है, और India जो ऑयल इंपोर्ट करती है, मतलब कम से कम India की जो अस्सी परसेंट नीड है ना, उसके लिए India को ऑयल इंपोर्ट करना पड़ता है। India ऑयल इंपोर्ट करती है बहुत सारी कंट्रीज से, सबसे ज्यादा इंपोर्ट करती है इराक से, और दूसरे नंबर पे अब आ गया है कुछ डेटा के हिसाब से ईरान, और फिर है सऊदी अरेबिया। लेकिन रिसेंटली अब India ने यह भी डिसाइड किया है ऑन the U S A request कि India जो है वो ईरान से ऑयल इंपोर्ट को कम करेगा। Museum for all Indian prime ministers to be built at Nehru former residence, मतलब जितने भी आज तक India के प्राइम मिनिस्टर रहे हैं उनके लिए एक म्यूजियम स्थापित किया जाएगा, और ये म्यूजियम कहां पे स्थापित करने की घोषणा की गई है, नेहरू जी का जो पहले घर था वहां पर।
एक म्यूजियम जितने भी हमारे फॉर्मर या फ्यूचर प्राइम मिनिस्टर हैं उनके लिए बिल्ड किया जा रहा है। कहां पे? दिल्ली का तीन मूर्ति भवन। दिल्ली का जो ये तीन मूर्ति भवन है वो जवाहरलाल नेहरू का पहले ऑफिशियल रेसिडेंस था, जब तक उनकी डेथ नहीं हुई थी तब तक। तो अगर कोई पूछता है तीन मूर्ति भवन क्या है, ये जवाहरलाल नेहरू का ऑफिशियल रेसिडेंस था। अब यहाँ पे क्या बनना है? यहाँ पे बनना है म्यूजियम बनना है। किसके लिए बनना है? सारे India के फॉर्मर या फ्यूचर प्राइम मिनिस्टर्स के लिए। अच्छा, चीफ मिनिस्टर जो योगी है, मतलब जो आदित्यनाथ योगी जी जो हैं, जो यूपी के चीफ मिनिस्टर हैं, वो ऐसे पहले चीफ मिनिस्टर बन गए जिन्होंने यूपी की सारे के सारे पचहत्तर डिस्ट्रिक्ट को सोलह महीने में घूमा है या विजिट किया है। बस इतनी सी बात है, इसके ऊपर कोई क्वेश्चन नहीं आएगा। नेशनल sports डे आपको पता होगा, नेशनल sports डे अगस्त उनतीस को मनाया जाता है in the memory of Major Dhyanchand. ठीक है, मेजर ध्यानचंद जो बहुत बड़े हॉकी प्लेयर थे, तो इनकी मेमोरी में नेशनल sports डे मनाया जाता है। नेशनल sports डे हर साल अगस्त उनतीस को मनाया जाता है, लेकिन इस साल इसको क्या कर दिया गया है, इसको पोस्टपोन कर दिया गया है। क्यों कर दिया गया है? क्योंकि एशियन गेम्स थे अगस्त अठारह से, इसलिए। लोकसभा ने एक बिल को पास किया है जिसका नाम है National Council for Teachers Education Bill. National Council for Teachers Education Bill, जो कि इसलिए इसलिए बनाया जा रहा था सो that जितने भी सेंटर या State के इंस्टीट्यूशंस है वहां पे टीचर एजुकेशन कोर्सेज को कंडक्ट किया जा सके, उसके लिए तो इस बिल को इंट्रोड्यूस किया गया। इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, थोड़ा सा आप पढ़ लेना। उसके अलावा लोकसभा ने एक और बिल पास किया है, traffic trafficking of person bill two thousand eighteen, trafficking of person bill दो हज़ार अठारह। देखिए अभी ये एक्ट नहीं बना है तो इसके ऊपर क्वेश्चन आने की संभावना कम है, फिर भी आप इनका मेन ऑब्जेक्टिव जान लेना। इस बिल की की मदद से सरकार क्या चाहती है कि जो भी ह्यूमन ट्रैफिकिंग होती है, जो औरतें और बच्चों की ट्रैफिकिंग होती है, उनको उसको प्रिवेंट किया जा सके, उनका रिहेबिलिटेशन करवाया जा सके। ठीक है, और बस आपको यहां से क्या याद रखना है कि हमारी जो women and child development minister है उनका नाम है मनिका गांधी। और इसी इसी बिल की मदद से क्या किया जाएगा, एक नेशनल एंटी ट्रैफिकिंग ब्यूरो बनाया जाएगा और इस स्कीम में दस करोड़ का प्रावधान है जिसकी मदद से relief and rehabilitation committee and rehabilitation fund भी बनाया जाएगा। ठीक है, तो बस ये है, आपको थोड़ा थोड़ा पता होना चाहिए। लोकसभा ने एक और क्रिमिनल लॉ बिल पास किया हुआ है। लोकसभा ने एक क्रिमिनल लॉ बिल पास किया हुआ है। इस क्रिमिनल लॉ बिल के तहत से क्या है कि अगर कोई भी कोई भी आदमी अगर बारह साल से छोटी बच्ची का रेप करता है तो उसकी उसको सीधी डेथ की सजा मिलेगी, मिनिमम कम से कम दस साल की और मैक्सिमम डेथ सेंटेंस उसे मिल सकेगा। तो इसके लिए एक बिल बनाया जा रहा है, बस इतना याद रखना। इंडियन रेलवे ने एक मिशन लॉन्च किया जिसका नाम है मिशन सत्यनिष्ठा। क्या है मिशन का नाम? मिशन सत्यनिष्ठा। तो ये जो मिशन सत्यनिष्ठा है, ये अगर पेपर में आता है, ये किसका इनिशिएटिव है? ये इंडियन रेलवे का इनिशिएटिव है। इसका मेन एम क्या है, इसमें क्या है, जो public, इसमें एक तरीके से एथिक्स के ऊपर काम किया जाएगा। मतलब इसमें एक फंक्शन हेल्ड होगा कहां पे, नेशनल रेल म्यूजियम में न्यू दिल्ली में, जिसमें एक तरीके से लेक्चर दिए जाएंगे एथिक्स के ऊपर। हमारे इंडियन रेलवे मिनिस्टर कौन है? पीयूष गोयल, पीयूष गोयल। और इस इनिशिएटिव को रन किया जाएगा national rail museum New Delhi. तो इसमें एक और बात याद रख लेना, हमारा नेशनल रेल म्यूजियम कहां पे? न्यू दिल्ली में है।
तो दोस्तों इसी के साथ सारे नेशनल अफेयर्स जो भी इंपॉर्टेंट थे जुलाई महीने से उनको हमने बहुत डिटेल में कवर किया। एक बार फिर से रिवाइज करवा देता हूं, मतलब रिकॉल करवा देता हूं। हमने बात की सत्यनिष्ठा के बारे में, उसके बाद हम लोगों ने क्रिमिनल लॉ के बारे में बात की, हमने ट्रैफिकिंग ऑफ पर्सन के बारे में बात किया, एन सी टी बिल के बारे में बात की हम लोगों ने, उसके अलावा हमने नेशनल sports डे के बारे में बात की, हमने first ever chief minister to visit all the U P district उसके बारे में बात की हमने हमने बात की कि जो एक म्यूजियम बनाया जा रहा है प्राइम मिनिस्टर्स के लिए उसके बारे में बात की, ईरान जो दुनिया India का सेकंड लार्जेस्ट ऑयल सप्लायर बन गया उसके बारे में बात की, शक्ति स्थल या फिर वर्ल्ड का लार्जेस्ट सोलर पार्क जो कर्नाटका में बना है उसके बारे में बात की हम लोगों ने आज। उसके बाद public अफेयर इंडेक्स के हिसाब से केरला बेस्ट State है। वेस्ट बंगाल ने अपना रेजोल्यूशन पास किया है सो that West Bengal का नाम बदल के बेंग, बेंगला रखा जा सके। World class exhibition on four eminent personalities जो कि नेशनल लाइब्रेरी में होगा उसके बारे में बात की हम लोगों ने। राज्यसभा ने एक बिल पास किया उसके बारे में बात किया था। माइक्रो डॉट टेक्नोलॉजी के ऊपर हम लोगों ने बात की। उसके बाद हम लोगों ने बात की थी आज cheapest clean drinking water project के बारे में जिसका नाम है सुलभ जल। हम लोगों ने बात की आंध्र प्रदेश जो ease of doing business ranking में नंबर वन पे आया है। उसके अलावा सेंट्रल गवर्नमेंट ने इंस्टीट्यूशन ऑफ इमिनेंस का स्टेटस दिया है छह नए इंस्टीट्यूट्स को। नॉइस स्टैंडर्ड्स के ऊपर बात की हम लोगों ने। First ever Indian tourism award जो कि न्यू दिल्ली में ऑर्गेनाइज होगा। ईस्ट कोस्ट रेलवे के बारे में बात की। तो इस तरीके से हमने आज बहुत सारे Currentaffairs को कवर किया है। दोस्तों आप इसी लेक्चर को दो से तीन बार देख लीजिए, सब याद हो जाएगा, नोट्स बनाने की जरूरत नहीं है। मैं इस पी डी एफ को अपलोड कर दूंगा जल्दी ही। दोस्तों प्लीज इस लेक्चर को रिव्यू करना ना भूलें। आपको ये लेक्चर कैसा लगा so please do tell me and जो भी क्वेश्चंस पूछे उनका जवाब देना ना भूलें। अब मिलेंगे नेक्स्ट लेक्चर में। अब चलती है चलते हैं नेक्स्ट सेक्शन पर। दोस्तों उम्मीद करता हूं आज का लेक्चर आपको काफी पसंद आया होगा और आपने काफी कुछ सीखा भी होगा। दोस्तों अगर आपको आज का लेक्चर अच्छा लगा हो तो प्लीज आप इसे अपने दोस्तों, फ्रेंड और फैमिली के साथ शेयर कीजिए। उसके अलावा अगर दोस्तों कोई क्वेरी आती है तो प्लीज आप मुझे इस ईमेल आईडी पर या इस मोबाइल नंबर पर फोन करके भी मुझसे पूछ सकते हैं। अगर अभी भी किसी दोस्तों को, किसी फ्रेंड्स या किसी को व्यूअर को प्राइवेट वीडियोस देखने में के बारे में नहीं पता कि उनको कैसे देखना है, मॉक टेस्ट सीरीज वगैरह कैसे देखनी है, तो वो लोग मुझसे इस नंबर पे कॉल करके बात कर सकते हैं। मैं उनको इन वीडियोस का एक्सेस प्रोवाइड कर दूंगा। दोस्तों इस लेक्चर को रिव्यू करना ना भूलें कि ये बताएं ये लेक्चर आपको कैसा लगा या फिर इसमें मुझे और क्या ऐड करना चाहिए। At last thank you very much for watching this video very patiently. All the very best for your preparation. मिलेंगे नेक्स्ट लेक्चर में नेक्स्ट मंथ के Currentaffairs के साथ। टिल then, दस विदानिया।
Yeah.